नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल dietnfitness में। मैं हूं आपकी होस्ट Dietician Akanksha। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि chyawanprash खाने से हमारे शरीर को कौन से कौन से फ़ायदे होते हैं। तो दोस्तों, आप सबको पता होगा कि chyawanprash जो होता है वो ख़ासतौर पे रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला एक आयुर्वेदिक फॉर्मूलेशन है। chyawanprash की इंग्रेडिएंट्स की अगर हम बात करें तो बहुत सारी आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ जो होती है उनका एक्सट्रैक्ट इसमें डाला जाता है। आंवला है या फिर ब्राह्मी है, दालचीनी है, लौंग है, हल्दी है, शहद है उसमें, उसी के साथ साथ पीपली जैसी जो आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ होती है वो भी chyawanprash में होती है। तुलसी, अश्वगंधा, ऐसे कई सारी जड़ी बूटियाँ जो होती है जिनका हमारे शरीर पे, हमारी हेल्थ पे बहुत ही अच्छा असर पड़ता है। ऐसे कई सारी जड़ी बूटियों का मिश्रण बना के chyawanprash होता है वो बन जाता है। और आपको पता होगा कि बचपन में ख़ास तौर पे ऐसा बोलते हैं कि छोटे बच्चों को देना चाहिए, यानी कि kids को, एकदम छोटे बच्चों को नहीं, लेकिन जो स्कूल जाने लगते हैं बच्चे तो उसके बाद थोड़ा सा एक एक चम्मच chyawanprash देना हम चालू कर देते हैं। बहुत सारी फैमिलीज़ में ये होता है। तो chyawanprash से हमारे शरीर को बहुत सारे फ़ायदे भी होते हैं क्योंकि इतनी सारी जड़ी बूटियों का मिश्रण इसके अंदर होता है। तो रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाने के साथ साथ हमारे शरीर के लिए बाकी भी कई सारे फ़ायदे इसके होते हैं। और ख़ास तौर पे आपको पता होगा अभी जैसे कुछ दिनों पहले कोरोना टाइम्स में बहुत सारे लोगों ने chyawanprash लेना चालू कर दिया था ताकि उनकी इम्यूनिटी, रोग प्रतिकार शक्ति बढ़े। तो उसके बाद भी आप chyawanprash का सेवन कर सकते हो। आज की वीडियो में दोस्तों हम देखेंगे कि chyawanprash खाने से आपके शरीर को कौन से कौन से फ़ायदे होंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करेंगे आज का हमारा वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको याद दिला दूं कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हो और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी नई नई जो वीडियोज़ आती रहेंगी वो सारी वीडियोज़ आप तक पहुंच जाएगी। chyawanprash के अंदर कई सारे आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का मिश्रण पाया जाता है। आंवला है, अश्वगंधा है, तुलसी है, ब्राह्मी है, ऐसे कई सारी वनस्पति का ये मिश्रण होता है जो कि हमारी इम्यूनिटी यानी कि रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाने के लिए काफ़ी मदद करता है। आंवला जैसे जो घटक होते हैं वो विटामिन सी से भरपूर होते हैं, तो ये नेचुरली हमारी रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाते हैं। उसी के साथ साथ सर्दी ज़ुकाम जैसी जो बीमारियां होती है उनसे लड़ने के लिए तुलसी है या फिर अश्वगंधा है, ऐसे वनस्पति का इसमें एक्सट्रैक्ट होता है। और उसी के साथ साथ कई प्रकार के जो इन्फेक्शंस होते हैं उनसे बचने के लिए या फिर उनसे लड़ने के लिए भी ये हमारे शरीर की काफ़ी मदद करते हैं। तो रोज़ाना अगर आप एक चम्मच भी chyawanprash का खाते हो तो वो आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए मदद करता है।
दूसरा फ़ायदा है हमारे पाचन में सुधार करने के लिए। Chyawanprash के अंदर नाग केसर है या फिर दालचीनी जैसी जो आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ होती है वो भी पाई जाती है, तो इसीलिए फिर हमारे पाचन को सुधारने के लिए ये काफ़ी मदद करते हैं। हमारा चयापचय यानी कि पाचन की क्रिया जैसे कहते हैं उसके लिए ये काफ़ी सपोर्ट करते हैं, उसे काफ़ी मदद करते हैं। और पेट में जलन या फिर इन्फ्लेमेशन जिसे हम कहते हैं उसे कम करने के लिए भी ये काफ़ी अच्छा होता है। और पेट के किसी भी प्रकार के संक्रमण यानी कि स्टमक इन्फेक्शन जिसे हम कहते हैं, ऐसे कई प्रकार के जो संक्रमण होते हैं उनसे बचने के लिए भी ये काफ़ी अच्छे होते हैं। तो पाचन के लिए भी ये काफ़ी आपको मदद करेगा। पाचन में सुधार लाने के लिए भी आप chyawanprash का सेवन कर सकते हो। तीसरा फ़ायदा है chyawanprash का हमारे रक्त के शुद्धिकरण के लिए। chyawanprash के अंदर हल्दी है, तुलसी है, ऐसे कई सारे जो घटक पाए जाते हैं जो कि हमारे रक्त को साफ़ करने के लिए काफ़ी मदद करते हैं। हमारे शरीर से जो सारी अशुद्धियाँ होती है, टॉक्सिन जो होते हैं, उन्हें बाहर निकालने के लिए ये अच्छे होते हैं। उसी के साथ साथ पाटला नामक एक आयुर्वेदिक वनस्पति होती है, उसका एक्सट्रैक्ट अगर आपके chyawanprash में है तो वो भी शरीर से टॉक्सिन्स हटाने के लिए काफ़ी मदद करता है। तो आप देख के भी थोड़ा ले सकते हो कि पाटला नामक इंग्रेडिएंट अगर उसमें है, आपको अगर रक्त शुद्धि के लिए ख़ास तौर पे chyawanprash चाहिए तो आप वैसे लेबल पे देख के ले सकते हो। अगला फ़ायदा होता है chyawanprash का ऊर्जा के लिए। तो chyawanprash के अंदर जो सारे जड़ी बूटी पाए जाते हैं उसके कारण ये हमारे शरीर से, जैसे मैंने अभी बताया, टॉक्सिन्स हटाते हैं और हमारे मेटाबॉलिज्म को सुधारते हैं। और जब भी आपका मेटाबॉलिज्म अच्छा रहता है तो जो भी आप खाना खाते हो वो शरीर में अच्छे से पचता है, तो फिर उसके कारण आपकी ऊर्जा का स्तर अच्छा रखने के लिए भी ये मदद करता है। आप सुबह सुबह ख़ास तौर पे अगर chyawanprash खाते हो एक चम्मच, तो आपको दिन भर ऊर्जा यानी कि फुर्ती देने के लिए ये काफ़ी मदद करेगा। और एक बात ये भी है कि पाचन के लिए भी ये मदद करता है, तो अगर आपका पाचन अच्छा रहता है तो उसका असर भी आपकी एनर्जी लेवल पे पड़ता है। तो इसीलिए एनर्जी बढ़ाने के लिए, ऊर्जा बढ़ाने के लिए भी आप इसका सेवन कर सकते हो। पांचवा फ़ायदा है chyawanprash का हमारी श्वसन संस्था के लिए। तो हमारी श्वसन संस्था यानी कि रेस्पिरेटरी सिस्टम जिसे कहते हैं, उसे क्लीन करने के लिए, उसे साफ़ रखने के लिए भी ये काफ़ी अच्छा होता है। आंवला जैसे जो घटक होते हैं जो विटामिन सी से भरपूर होते हैं, तो ये हमारे शरीर को अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट देते हैं और श्वसन की जो समस्याएँ होती है उन्हें कम करने के लिए या फिर उनसे दूर रखने के लिए ये हमारे शरीर की काफ़ी मदद करते हैं। अगला फ़ायदा है हमारे दिमाग के लिए। chyawanprash के अंदर आंवला है या फिर अश्वगंधा है या फिर हल्दी जैसे जो अच्छी जड़ी बूटियाँ होती है, उसके कारण हमारे दिमाग के सेल्स को पोषण देने के लिए ये काफ़ी मदद करता है। आंवला के साथ साथ विटामिन सी यानी कि एंटीऑक्सीडेंट भी अच्छी मात्रा में होते हैं, तो इसके कारण ये आपकी मेमोरी को बूस्ट करने के लिए और याददाश्त को बढ़ाने के लिए भी काफ़ी मदद करता है। तो इसीलिए जैसे मैंने कहा शुरुआत में वीडियो के कि छोटे बच्चों को हम देते हैं ख़ासतौर पे chyawanprash, जो भी लोग स्कूल जाते हैं जो बच्चे, उन्हें देना चालू कर देते हैं बहुत सारे फैमिलीज़ में। तो वो इसीलिए है क्योंकि इम्यूनिटी के साथ साथ बच्चों के दिमाग का विकास होना भी आवश्यक हो जाता है, तो उसके लिए ये काफ़ी सपोर्ट करता है। तो इसीलिए याददाश्त को तेज़ करने के लिए भी आप chyawanprash ले सकते हो। सातवां फ़ायदा है हमारी हड्डियों के लिए। तो अगर आप chyawanprash लेते हो तो वो हमारे शरीर में कैल्शियम के अच्छे से अब्जॉर्प्शन के लिए मदद करता है और उसी के साथ साथ प्रोटीन सिंथेसिस जिसे हम कहते हैं उसे भी ये काफ़ी सपोर्ट करता है। और क्योंकि कैल्शियम के अब्जॉर्प्शन में ये मदद करता है तो इसीलिए आप अगर chyawanprash का सेवन करते हो और उसी के साथ साथ कैल्शियम युक्त पदार्थ यानी कि कैल्शियम रिच पदार्थ भी लेते हो अपने आहार में, तो वो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है शरीर के लिए। कैल्शियम अब्जॉर्प्शन अच्छे से होता है और फिर उसके कारण आपकी हड्डियाँ मजबूत बनाने के लिए ये मदद करता है। तो इसीलिए ख़ास तौर पे बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो दूध के साथ भी chyawanprash लेते हैं। तो ऐसे आप दूध के साथ लेते हो तो दूध का कैल्शियम है और प्रोटीन है वो भी आपके शरीर को मिलेगा, और क्योंकि आप chyawanprash खा रहे हो तो प्रोटीन सिंथेसिस और कैल्शियम का अब्जॉर्प्शन ये दोनों भी आपके शरीर में अच्छे से हो जाएगा। अगला फ़ायदा है हमारी त्वचा को स्वस्थ रखने के लिए। तो जैसे कि आप सबको पता है दोस्तों कि आजकल जो प्रदूषण है, धूल मिट्टी है, ऐसे कारण जो त्वचा होती है हमारी वो काफ़ी बेजान हो जाती है, रूखी सूखी हो जाती है। तो इसी के कारण जैसे chyawanprash में इतने सारे आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का ये मिश्रण होता है जो कि हमारे त्वचा को पोषण देने के लिए भी काफ़ी मदद करता है। और जैसे मैंने बताया कि रक्त साफ़ करता है, तो रक्त अगर आपका साफ़ होता है, खून साफ़ होता है, तो उसका भी अच्छा असर आपकी त्वचा पे दिखता है। तो त्वचा को चमकदार बनाने के लिए और त्वचा को भी स्वस्थ बनाने के लिए chyawanprash बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। नौवां फ़ायदा है हमारे दिल के लिए। chyawanprash खाने से हमारा ब्लड सर्कुलेशन जो होता है वो भी काफ़ी मात्रा में सुधर जाता है और शरीर में ऑक्सीजन का संचरण अच्छे से होता है। उसी के साथ साथ हमारे हार्ट के जो मसल्स होते हैं उन्हें स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए भी ये मदद करता है। तो उसी के कारण फिर अगर आप chyawanprash का सेवन कर रहे हो तो फिर आपका दिल का स्वास्थ्य जो होता है वो बढ़ाने के लिए काफ़ी मदद होगी और दिल की कई सारी जो बीमारियाँ होती है उन्हें दूर रखने के लिए भी ये काफ़ी मदद करेगा। इन सारे उपयोगों के साथ साथ हमारे शरीर में आयुर्वेदा के अनुसार जैसे कहते हैं कि वात, पित्त और कफ ऐसे तीन टाइप होते हैं, तो उनका संतुलन रखने के लिए ये काफ़ी मदद करता है। जैसे कि त्रिदोष कहते हैं, वात, पित्त या फिर कफ, इसमें से कोई भी एक घटक ऊपर नीचे होता है तो फिर उसका बुरा असर हमारे शरीर पे पड़ता है। तो इसीलिए इन तीनों घटकों को अच्छा रखने के लिए और बैलेंस रखने के लिए भी chyawanprash काफ़ी मदद करता है।
तो इन सारे फ़ायदों के साथ साथ अब हम दोस्तों देखेंगे कि आप कब खा सकते हो chyawanprash. तो सबसे पहले तो सुबह खाली पेट आप chyawanprash ले सकते हो या फिर रात को ले सकते हो सोने से पहले, दोनों समय अच्छे रहते हैं लेने के लिए। और दो तरीके से आप ये ले सकते हो, एक तो जैसे है वैसे ही हम एक चम्मच खा लेते हैं, उसी के साथ साथ जैसे मैंने बताया कि दूध में मिला के आप ले सकते हो या फिर थोड़ा सा गुनगुना पानी करके उसमें मिला के भी आप chyawanprash ले सकते हो। ख़ासतौर पे कुछ कुछ लोगों को वो जाता नहीं है सूखा, तो ऐसे समय पे दूध या फिर गुनगुने पानी के साथ देने के लिए ये काफ़ी अच्छा हो जाता है। और एक चीज़ आपको ज़रूर याद रखनी है जो कि है मात्रा इसकी आपको सही लेनी है, एकदम ज़्यादा मात्रा में भी नहीं लेना है। और डब्बा जो भी आप ख़रीदते हो, किसी भी ब्रांड का chyawanprash का डब्बा ख़रीदते हो तो उसके ऊपर मात्रा दी गई होती है कि बच्चों को कितना लेना है, बड़ों को कितना लेना है, तो उसके हिसाब से सही मात्रा में ही आपको ये लेना है। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही दोस्तों। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी करें। अगर आपको कोई भी सवाल है तो वो सवाल भी आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हो। मैं अब आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।